नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से Himindia education YouTube channel पे। दोस्तों, एक बार फिर से Himindia education आपके लिए जॉब से रिलेटेड अपडेट लेके आया है। आज हम लोग आपके साथ जो है, जो आईआईटी मंडी में विभिन्न वैकेंसीज आउट हुई है हिमाचल प्रदेश में, उससे रिलेटेड अपडेट लेके आए हैं। तो कौन कौन सी वैकेंसीज है जिसके लिए आप यहाँ पे अभी अप्लाई कर सकते हैं, कैसे अप्लाई करना है, सैलरी क्या रहेगी, लास्ट डेट क्या रहेगी, इसकी चर्चा हम लोग आपके साथ इस वीडियो में करने जा रहे हैं। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी, इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को अधिक से अधिक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब, बेल बटन को ऑन जरूर कीजिएगा। पहली जो इसमें नोटिफिकेशन आईआईटी मंडी की तरफ से, वो project engineer, assistant engineer electrical और जूनियर इंजीनियर सिविल के लिए ये वैकेंसीज आउट की गई है। कुल मिलाकर टोटल तीन पोस्टों के लिए ये भर्तियां हैं, जिसमें प्रोजेक्ट इंजीनियर की जनरल की एक पोस्ट के लिए, असिस्टेंट इंजीनियर की ओबीसी की एक पोस्ट और JE की जो है एससी कैटेगरी के लिए एक पोस्ट के लिए वैकेंसीज निकाली गई है। अप्लाई करने का प्रोसेस की बात करें तो अप्लाई करने का जो प्रोसेस रहेगा वो टोटली ऑनलाइन रहेगा। ऑनलाइन जो है आप आईआईटी मंडी की वेबसाइट से जो है इन पोस्टों के लिए अप्लाई कर सकते हैं। प्रोजेक्ट इंजीनियर के लिए जो है आपके पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए, चाहे सिविल में हो या फिर इलेक्ट्रिकल में हो। उसके साथ साथ आपके पास पाँच साल का अनुभव होना अनिवार्य रहेगा। और ये जो अनुभव है आपके पास एज ए रेलिवेंट इंजीनियर या असिस्टेंट इंजीनियर चौवंजा सौ ग्रेड पे पे होना चाहिए किसी भी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन का या यूनिवर्सिटी का या ऑटोनॉमस बॉडीज़ का, तभी आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल होंगे। अगली जो पोस्ट थी इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की, इसके लिए डिग्री या डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए कम से कम तीन वर्ष का इलेक्ट्रिकल में, और पाँच साल का आपके पास एज ए JE जो है एक्सपीरियंस होना अनिवार्य रहेगा। JE सिविल की पोस्ट के लिए आपके पास डिग्री होनी चाहिए सिविल इंजीनियरिंग में, प्लस एक साल का अनुभव इससे रिलेटेड होना चाहिए। वो गवर्नमेंट होगा या प्राइवेट होगा इसके बारे में कुछ नहीं बताया गया, मतलब रेलिवेंट एक्सपीरियंस आपके पास होना अनिवार्य रहेगा। अगर आप डिप्लोमा होल्डर है सिविल इंजीनियरिंग से तो आपके पास कम से कम तीन साल का जो है फील्ड एक्सपीरियंस होना अनिवार्य रहेगा। तो ये तीन पोस्टें जो है अलग नोटिफिकेशन के माध्यम से निकली थी, जो कि आठ पाँच की नोटिफिकेशन थी और इसको अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है वो अट्ठाईस मई रखी गई है। अगली जो नोटिफिकेशन थी आईआईटी मंडी की तरफ से निकाली गई थी, इसमें MEDICAL OFFICER की दो पोस्टों के लिए, STAFF NURSE की दो पोस्टों के लिए, फार्मासिस्ट की एक पोस्ट के लिए और जूनियर लेबोरेटरी असिस्टेंट की एक पोस्ट के लिए वैकेंसीज आउट की गई है। कुल मिला के छः पोस्टें हैं। दस मई को ये नोटिफिकेशन आउट हुई थी, तीस मई तक आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। MEDICAL OFFICER के लिए आपके पास एमबीबीएस होनी अनिवार्य रहेगी, साथ में एक साल का अनुभव होना चाहिए आपके पास रिकॉग्नाइज हॉस्पिटल का। STAFF NURSE के लिए आपके पास इंटरमीडिएट प्लस टू, उसके साथ साथ तीन साल का जीएनएम का कोर्स होना अनिवार्य रहेगा। रजिस्ट्रेशन आपकी नर्सिंग काउंसिल में होनी अनिवार्य रहेगी। एक साल का आपको हॉस्पिटल का अनुभव होना अनिवार्य रहेगा, तभी आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल होंगे। अगली जो वैकेंसी थी वो फार्मासिस्ट की थी। इस पोस्ट के लिए आपके पास मैट्रिक होनी चाहिए, साथ में डिप्लोमा या डिग्री होनी चाहिए फार्मेसी में, तभी आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन आपकी होनी एज ए फार्मासिस्ट अनिवार्य रहेगी।
जूनियर लेबोरेटरी असिस्टेंट के लिए मैट्रिक पास, साथ में जिन्होंने डिप्लोमा या डिग्री कर रखी है मेडिकल में, वो इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपकी रजिस्ट्रेशन होनी अनिवार्य रहेगी और आपको कंप्यूटर की नॉलेज होनी अनिवार्य रहेगी। इन पोस्टों के लिए जैसे कि हमने पहले भी बताया, अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है वो तीस मई रहेगी। अलग अलग नोटिफिकेशन के माध्यम से जो है इस वक्त आईआईटी मंडी में जो है अलग अलग वैकेंसीज आउट की गई है। अगली जो वैकेंसी का हम लोग जिक्र आपके साथ करने जा रहे हैं, ये टेक्निकल ऑफिसर और जूनियर टेक्निकल सुपरिटेंडेंट की पोस्ट के लिए वैकेंसी रहेगी। टेक्निकल ऑफिसर के लिए एक पोस्ट और जूनियर टेक्निकल सुपरिटेंडेंट के लिए दो पोस्टों के लिए वैकेंसीज आउट हुई है। ऑनलाइन ही इनके फॉर्म फिल किए जाएंगे। तेरह मई की ये नोटिफिकेशन है, इसको अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है वो दो जून रखी गई है। टेक्निकल ऑफिसर के लिए आपके पास बीटेक कंप्यूटर साइंस में, आईटी में, ईई में या ट्रिपल ई में होनी अनिवार्य रहेगी, या फिर आपने एमसीए कर रखी हो, पाँच साल का अनुभव आपके पास होना अनिवार्य रहेगा, या फिर आपके पास एमटेक होनी चाहिए। अगर एमटेक है तो एक साल का अनुभव होना अनिवार्य रहेगा। जूनियर टेक्निकल सुपरिटेंडेंट के लिए आपके पास बीटेक होनी चाहिए रेलिवेंट फील्ड में और दो साल का अनुभव होना चाहिए। अगर आपके पास बीटेक नहीं या डिप्लोमा है इंजीनियरिंग में तो आपके पास पाँच साल का अनुभव होना अनिवार्य रहेगा। इसके अलावा जो लास्ट वैकेंसीज आईआईटी मंडी की तरफ से जारी की गई है, ये सतारह मई की नोटिफिकेशन है, छः इसके लिए जून लास्ट डेट रखी गई है। इसमें जूनियर टेक्निकल सुपरिटेंडेंट की वैकेंसीज निकली है, टोटल जो है पाँच पोस्टों के लिए भर्तियां हैं। इसकी कंप्लीट नोटिफिकेशन भी जो है आप आईआईटी मंडी गूगल पर सर्च करेंगे, वहां से इनकी ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर सकेंगे। अप्लाई करने के जो लिंक है सभी के वेबसाइट के सामने, सभी पोस्टों के सामने जो एडवर्टाइजमेंट के सामने दे दिए गए हैं आईआईटी मंडी की तरफ से। तो इन जब तक लास्ट डेट नहीं निकलती आप इन पोस्टों के लिए अगर विलिंग है तो अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो अधिक से अधिक चैनल को शेयर जरूर कीजिएगा ताकि और एस्पिरेंट तक भी जो है इन वैकेंसीज़ की अपडेट पहुंच सके। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching Himindia education.